Hey guys welcome to my channel. अभी सुबह के बज रहे छः आप देख सकते हैं मैं किचन में आई हूँ और किचन में जो रात का बर्तन है वो पूरा रखा हुआ है क्योंकि मैं रात में बर्तन धो के किचन क्लीन करके सोती हूँ। यहाँ पे अर्जुन छाल का पानी बॉयल हो रहा है, ये बहुत ही अच्छा है हेल्थ के लिए। इस चूल्हे में हो रहा है राइस। तो आप देख सकते हैं पूरा बर्तन बर्तन है क्योंकि अभी सुबह का छः बज रहे सब सो रहे हैं। मैं बर्तन को नहीं हाथ लगा सकती हूँ क्योंकि बर्तन से साउंड होगा। तो इसके सिक्स थर्टी के बाद ही मैं सबको क्लीन करूँगी। तो अभी हस्बैंड का पानी रेडी हो चुका है, अभी सिक्स थर्टी होने को आ गया। देखिए अभी मैंने कर दिया क्लीन और ये बेटी का है एग पोज बना रही हूँ बेटी के लिए। और फिर इस साइड को भी मैंने क्लीन कर दिया। सिक्स थर्टी के बाद ही क्लीन करती हूँ क्योंकि साउंड होता है बहुत ज़्यादा बर्तन पे, तो इसलिए मैं धीरे धीरे करके सिक्स थर्टी के बाद ही मैं क्लीन करके इसको सेट करके रख देती हूँ बर्तन। और उसी बीच में मैं राइस और हस्बैंड का जो पानी है वो बॉयल करने छोड़ देती हूँ। अभी मैं एक ऑनियन के चॉप कर रही हूँ और ये चॉपिंग मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत इजीली चॉप हो जाता है। टमाटर हो, ऑनियन हो, कुछ भी हो आप चॉप कर सकते हैं। ये मैं दो साल से चॉपर यूज़ कर रही हूँ, बहुत ही अच्छा चॉपर है। तो और ये मैंने बेस्ट प्राइस से ख़रीदा है वन नाइन्टी एट में, ये बहुत सस्ता में मिला और दो साल से यूज़ कर रही हूँ इसको। सेम चॉपर में मैं टमाटर और गार्लिक चॉप कर रही हूँ। तो अभी मैंने चॉप कर लिया इसको, भिंडी को मैंने छोटा छोटा पीसेस कर लिया और फिर ऑनियन को भी चॉप कर लिया। तो अभी हम बनाएंगे थोड़ा सा भिंडी का सब्ज़ी। तो ऑयल मैंने ऐड कर दिया कढ़ाई में और फिर चॉप्ड ऑनियन ऐड कर दिया। चॉप्ड ऑनियन जो मैंने ऐड किया उसको अच्छी तरीके से भूनना है जब तक वो लाइटली ब्राउन ना हो जाए। जब ऑनियन अच्छी तरीके से भून जाए तब हम लोग इसमें चॉप्ड टमाटर और गार्लिक इसमें ऐड कर देंगे। ये फाइनली चॉप किया हुआ है तो ये जल्दी भून जाएगा, इसलिए मैं फाइनली चॉप कर लेती हूँ। इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया मैंने। अभी हम लोग ऐड करेंगे हल्दी, फिर हम लोग ऐड करेंगे धनिया पाउडर, उसके बाद हम लोग ऐड करेंगे red chilli powder. Red chilli powder जितना आपको तीखा खाना है उस हिसाब से आप ऐड कर दीजिए। और फिर इसको अच्छी तरीके से भूनना है जब तक ऑयल ऊपर से ना दिखे। थोड़ा सा आप पानी ऐड कर सकते हैं ये अच्छी तरीके से भूनने के लिए। तो मैं इसको अच्छी तरीके से अभी भून लूँगी। आप देख सकते हैं अच्छी तरीके से मैंने इसको भून लिया। अभी मैं टू टू थ्री टी स्पून मैं टमाटर केचप ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो नॉर्मल टमाटो प्यूरी भी ऐड कर सकते हैं। तो प्यूरी ऐड करने से थोड़ा सा आपको मीठा देने के लिए या गुड़ या चीनी ऐड कर सकते हैं। तो मैं केचप यूज़ कर रही हूँ, थोड़ा सा खट्टा मीठा सब्ज़ी बनेगा। फिर हम लोग ऐड करेंगे भिंडी जो पहले से धो के छोटे छोटे पीसेस में काट के रखा हुआ है। तो इसके बाद हम लोग अच्छी तरीके से इसको मिक्स करेंगे। हल्दी, नमक, मिर्ची सब ऑलरेडी दिया हुआ है, इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है आपको। अगर आपको खट्टा चाहिए तो आप आमचूर थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं। थोड़ी देर के लिए इसको कवर करके कुक करेंगे क्योंकि ये भिंडी ये बहुत जल्दी कुक हो जाता है, तो आप ज़्यादा इसको कुक ना करें, थोड़ी देर के लिए ही, टू मिनट्स के लिए ही इसको कवर करना है हम लोगों को।
दो मिनट के लिए कवर कर चुकी हूँ मैं। अभी आप देख सकते हैं ये ड्राई हो चुका है। मैं इसको भून लूँगी। अच्छे तरीके से भूनने के बाद भिंडी की सब्ज़ी रेडी हो जाएगा। ये बहुत ही ईजी रेसिपी है। एक बार आप ट्राई करके ज़रूर बताना हमें। इसमें मैं बैल्कनी एक बार चेक करके आती हूँ, धूप निकला या नहीं। अभी तक धूप निकला नहीं तो मेरे पौधे हैं, मैं हर दिन एक बार चेक करती हूँ पौधे को कहाँ पे सड़ा हुआ है या कुछ लगा, कीड़ा लगा, तो मैं इसको साफ़ कर लेती हूँ इमीडिएटली। नहीं होने से कीड़ा खा लेता है रात रात में, तो मैं एक बार चेक कर ली हूँ। ये मेरा पम्पकिन का पौधा है, ये मेरा फेवरेट पौधा है, मैं इसको हर दिन चेक करती हूँ। ये देखिए ये वाला रेड हो गया लीफ, मैं इसको इमीडिएटली तोड़ दूंगी और फिर मैं अभी फिर से इस पौधे को अच्छी तरीके से देख के फिर मैं थोड़ा जिसको पानी चाहिए मैं पानी दे देती हूँ बीच में, फिर मैं जाती हूँ किचन में। भिंडी की सब्ज़ी रेडी हो चुका है तो मैं अभी इसको निकाल लूँगी। अभी सेवन थर्टी हो चुका है, मैं टिफ़िन लगा दूंगी। मैंने लगाया राइस, दाल, भिंडी की सब्ज़ी और एक बीटरूट। ये तो हमेशा मुझे डालना है, याद करके डालना है बीटरूट। बीटरूट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप भी खा सकते हैं एवरीडे छोटा सा एक पीस। फिर हम लोग करते हैं breakfast की तैयारी। breakfast में हस्बैंड को दे रही हूँ पराठा, पराठा के साथ एक बॉयल्ड एग और भिंडी की सब्ज़ी। तो मैंने breakfast हस्बैंड को दे दिया। अभी चढ़ा रही हूँ चाय, चाय बन रहा है तो इस बीच में जितना भी बर्तन है मैं धो लेती हूँ और फिर से मैं उसको उल्टा के रख देती हूँ जो सूख जाए। तो बर्तन धोते धोते चाय रेडी हो चुका है। तो ये देखिए चाय, तो आज का यही है सुबह का breakfast और हस्बैंड का लंच। तो चलिए मिलते हैं फिर से कल के वीडियो में। तो ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, वीडियो देखते रहिए। Thank you, see you tomorrow, bye bye.